बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को Abdul Qadir का सलाम। पिछले कुछ दिनों से पाकिस्तान में जो गैर यकीनी की सी सूरत हाल है उसकी वजह से मैंने टेलीविज़न थोड़ा देखना कम कर दिया है। नेशनल मीडिया की तरफ तवज्जो थोड़ी कम है, इसलिए नहीं कि वहाँ पर सारा झूठ ही झूठ दिखाया जा रहा है, बल्कि इसलिए कि वहाँ पर वन साइडेड नैरेटिव चल रहा है, दूसरी साइड का बयानिया सुनने को देखने को मिल ही नहीं रहा। इसलिए ज़्यादातर फोकस जो है इन दिनों में वो सोशल मीडिया के ऊपर है। प्रोपेगेंडा सोशल मीडिया के ऊपर भी बहुत है, लेकिन एटलीस्ट दूसरी साइड का मौक़िफ़ या नैरेटिव देखने और सुनने को मिल रहा है। बाकी फ़ैसला तो आपने अपनी अकल शऊर के साथ करना है कि क्या ठीक है क्या गलत है, लेकिन एटलीस्ट थोड़ा दूसरी साइड का वर्जन भी सुनने को मिल रहा है। वरना अगर आप नेशनल मीडिया देखें तो वही प्रेस कॉन्फ्रेंस, गिरफ़्तारी, रिहाई, एंटी टेररिस्ट कोर्ट, इंसदाद दहशत गर्दी, छापे, गिरफ़्तारियाँ, मुकदमात, वकला, एक अजीब किस्म का माहौल पूरा दिन टेलीविज़न पर चलता है और इतनी नेगेटिविटी नज़र आती है कि कितना का कोई अब्जॉर्ब कर सकता है। एक शख्स अगर टेलीविज़न देखे आजकल के हालात में तो कितनी देर कंटिन्यूसली देख सकता है ख़बरों को, तो बड़ा मुश्किल है आ, इन चीज़ों को अब्जॉर्ब कर पाना। तो थोड़ी देर पहले मैं इत्तेफाक हो गया, ज़ाहिर बात है अब मीडिया इंडस्ट्री से हूँ तो बिल्कुल भी दूरी नहीं रखी जा सकती, तो हेडलाइन सुन रहा था तो उसमें मौसम की कोई ख़बर चली, मौसम के हवाले से ना, कहीं कि कहाँ पर मौसम गर्म है कहाँ पे सर्द है। तो वो खबर इतनी भली लग रही थी इन सारी सिचुएशंस में कि दिल चाहता था कि ये पूरा बुलेटिन जो है ना ये मौसम की मुनासबत से ही हो जाए। तो कुछ पॉजिटिविटी की तरफ जाने की ज़रूरत है, कुछ अच्छा, कुछ पाकिस्तान के लिए, कुछ मूविंग फॉरवर्ड पाकिस्तान। लेकिन अनफॉर्चुनेटली बिल्कुल सारा कुछ स्टैंड स्टिल है और कुछ हो नहीं रहा। हर चीज़ पॉलिटिक्स के इर्द गिर्द, और पॉलिटिक्स में भी किस चीज़ के इर्द गिर्द है आपको बेहतर पता है। तो अब सबका जो इन्हिसार है ना वो इस चीज़ पे है कि वक्त के साथ साथ ये सारा कुछ ठीक होगा। तो वक्त की मुनासबत से एक शेर आपकी खिदमत में अर्ज़ किए देते हैं कि बहुत कुछ छोड़ रखा है तेरे भरोसे ए वक्त, इंतज़ार है अब तेरे सही होने का। तो कब ये वक्त सही होगा इसका इंतज़ार सभी को है। और आजकल तो ऐसी सूरत हाल है कि ये pti वालों के जो गिरफ़्तार है ना, वो अगर रिहा होने लगे तो pti वालों को ज़्यादा टेंशन हो जाती है कि ये रिहा होके कहीं सीधा प्रेस कॉन्फ्रेंस करने ना चला जाए। बल्कि अब अगर रिहा होके गिरफ्तार हो तो उनको ज़्यादा तसल्ली रहती है कि नहीं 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 पार्टी में ही है, नहीं जा रहा कहीं पे। पहले उनको गिरफ्तारी से मसला था, अब रिहाई से मसला है। वो जितनी देर तक रिहा हो के बंदा दूसरी बार गिरफ्तार हो ना जाए तब तक टेंशन ही रहती है pti के लोगों को। तो अभी थोड़ी देर पहले ताज़ा एग्जाम्पल अली मोहम्मद ख़ान की है, वो रिहा हुए तो जितनी देर तक दोबारा अरेस्ट नहीं हुए तो सब pti वाले टेंशन में थे। खैर वो दोबारा गिरफ़्तार हुए, तीसरी बार उन्हें किया गया।
एक बहुत लंबा प्रोसेस है रिहाई का परवाना हासिल करने के लिए, एक लंबी जदोजहद है। आपको अदालत में कहाँ कहाँ ख्वारी के बाद, इतने दिनों की कैद के बाद, कैद तो एक लम्हे की भी हो तो कैद ही है, तो उसके बाद जब आपको रिहाई का परवाना मिले और फिर आपके दिल में ये डर हो कि यहाँ से निकलते ही आप दोबारा अरेस्ट होंगे और फिर आप हो भी जाएं, फिर दूसरी बार दोबारा ये प्रैक्टिस हो और फिर तीसरी बार आपको गिरफ़्तार कर लिया जाए, तो उनके आ, क्या उन पर बीत रही होगी उसका अंदाज़ा करना मुश्किल नहीं है। तो ये थोड़े कठिन लम्हात हैं, वक्त के सहारे छोड़ दिए गए, अल्लाह ताला इन हालात को बेहतर करेगा। कुछ मुल्क की सूरत हाल की बात करते हैं। आजकल काफ़ी कुछ चल रहा है, काफ़ी नई नई चीज़ें बन रही हैं। किंग्स पार्टी मैदान में उतरी हुई है, कुछ नए घोड़े मैदान में, पुराने घोड़े मैदान में नए ब्रांड के साथ उतारने की कोशिश की जा रही है। तो किंग्स पार्टी का असल किंग है कौन, इस पर भी बात करनी है। और फिर imran khan की पार्टी को बहुत सारे लोग छोड़कर जा रहे हैं, लेकिन एक रास्ते से निकल के जा रहे हैं तो दूसरे रास्ते से शमूलियत का सिलसिला भी जारी है। और imran khan ने ऐसा लग रहा है कि पार्टी के दरवाजे कुछ मखसूस लोगों के लिए खोल दिए हैं, कुछ नई ज्वाइनिंग्स हो रही हैं। तो क्या imran khan अपना वो खला पुर करने में कामयाब हो सकेंगे जितनी बड़ी तादाद में नई शमूलियत का सिलसिला शुरू किया है? कौन लोग हैं, कैसे ये सारा कुछ हो रहा है, इसके ऊपर भी थोड़ी सी बात करनी है। लेकिन उससे पहले एक ऐसी सिचुएशन पर थोड़ी सी डिस्कशन करूंगा, ज़्यादा नहीं, थोड़ा डिसअपॉइंटमेंट वाला सब्जेक्ट है लेकिन ये बड़ा ज़रूरी है उन सब लोगों के लिए। कोई कोई किसी एक पार्टी को सपोर्ट करता है, कोई दूसरी को करता है, या एज एन होल कोई पीडीएम को करता है या pti को करता है, नो मैटर what, लेकिन बीइंग अ पाकिस्तानी ये हमारा इशू है, हमारा मसला है कि पिचहत्तर साल में ये सिर्फ पाँचवीं दफ़ा ऐसा हुआ है, पिचहत्तर सालों में पाँचवीं दफ़ा ऐसा हुआ कि पाकिस्तान की इकनॉमिक ग्रोथ या मुआशी तरक्की वन परसेंट से भी कम आ गई। वन परसेंट से भी कम, मतलब आप इमेजिन करें कि क्या ग्रोथ रेट होगा जो वन परसेंट से भी कम है। इसका मतलब यह है कि हर चीज़ स्टैंड स्टिल है, कोई कारखाना नहीं चल रहा, कोई इंपोर्ट एक्सपोर्ट, कोई आपकी चीज़ जो मुआशी तरक्की के अदाद शुमार हैं उनमें कहीं पे कोई इंडिकेटर पॉजिटिव नहीं है जो हम वन परसेंट से भी नीचे जा रहे हैं। मैं कुछ दिनों पहले इंडिकेटर्स देख रहा था, वर्ल्ड्स लार्जेस्ट कंट्रीज़ जो ग्रोथ रेट के हिसाब से बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रही हैं, तो हमारा हमसाया मुल्क उसमें शामिल था। वो बड़े बड़े ममालिक को, चाइना, अमेरिका जैसे ममालिक को कम्पीट करते हुए अपने ग्रोथ रेट के हिसाब से आगे बढ़ता दिखाई दे रहा था। तो हम भी चल रहे थे आगे, लेकिन वो पाँच छः इकोनॉमिक ग्रोथ तक की परसेंटेज से जाने वाला मुल्क फिर से माइनस की तरफ धकेल दिया गया और हम वन परसेंट के आसपास आ गए। तो ये हम सबके सोचने के लिए बात है। अब इस सारे मामले में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने बतौर सरबराह मुमलिकत जो उन्हें करना चाहिए था उन्होंने किया कि IMF के सरबराह के साथ उन्होंने हंगामी नौइयत का राब्ता किया कि जनाब जो हम आपकी शराइत थी वो सारी हमने मान ली, हर चीज़ हमने करके दे दी, अब हमारा जो बेल आउट पैकेज है उसे मंजूर किया जाए या वो जो रिव्यू में मामला है उसको क्लियर करके हमें कर्ज़ दे दिया जाए। लेकिन यहाँ पर है अनयूजुअल किस्म का रिस्पॉन्स जिसको नेशनल मीडिया पर तो इतना हाईलाइट नहीं किया जा रहा, लेकिन अगर आप अखबारात को पढ़ के देखें आपको अंदाज़ा होगा कि मामला कितना सीरियस हो चुका है। और पाकिस्तान में जो आ, सियासी अदम इस्तेहकाम है या जो जिस किस्म की ख़बरें इन दिनों हम टीवी पर या दुनिया को दिखा रहे हैं, उसका असर क्या हुआ कि IMF ने भी हमें ये कहना शुरू कर दिया है कि अपना हाउस इन ऑर्डर करें, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी लाएं। उन्होंने क्या कहा है, मैं एक लम्हे के लिए इंग्लिश में लिखा है, मैं आपको पढ़ के बता दूं। मैंने जल्दी से ज़रा यहाँ पर ये अखबार का पीस आपके सामने भी आ रहा होगा। एक्सप्रेस ट्रिब्यून की खबर में लिखा है कि two days after the highest level contact was established between Shehbaz and, आगे नाम लिखा हुआ है IMF के सरबराह का, फिर उसके बाद यानी कि वज़ीर आज़म का और IMF के सरबराह का हंगामी नौइयत का राब्ता हुआ। उसके बाद IMF mission chief to Pakistan जो है उन्होंने एक बयान दिया है, अनयूजुअल स्टेटमेंट उन्होंने जारी की है, expanding the IMF focus to the political arena, यानी IMF ने पाकिस्तान के पॉलिटिकल या सियासी मामलात के ऊपर कमेंट किया है और उन्होंने कहा है कि we take note of the recent political developments and while we do not comment on domestic politics, मतलब IMF कह रहा है कि हम आम हालात में जो डोमेस्टिक पॉलिटिक्स है उस पर कमेंट नहीं करते, but we do hope that a peaceful way forward is found in line with the constitution and rule of law. IMF भी हमें कह रहा है कि कॉन्स्टिट्यूशन यानी आइन और कानून पर अमलदारी को यकीनी बनाना होगा और उसके आगे वो सारी वजूहात उन्होंने लिख दी हैं जिस जिस वजह से IMF को ये लगा, यानी जो pti के कारकुनान के साथ हो रहा है, क्रैकडाउन हो रहा है, अबडक्शन हो रही है और फिर breach of 90 days constitutional limit to hold election, ये सारा कुछ मॉनिटर हो रहा है। और अब IMF जो हमारी एक तरह से लास्ट होप था, उसने भी अब हमें ये कहना शुरू कर दिया कि अपना हाउस इन ऑर्डर करें। सिर्फ IMF ही नहीं, ब्लूमबर्ग को अगर आप देख लें, बड़ा एक तगड़ा आ, वो नज़र रखने वाला इदारा है मुआशी मामलात के ऊपर, वो हमारे बारे में क्या कह रहा है, आलमी जरीदे क्या छाप रहे हैं, हमें सोचना होगा। ये नहीं कि जनाब मुज़ाकरात के दरवाज़े बंद और अभी कभी मुज़ाकरात नहीं होंगे और कुछ नहीं होगा। पाकिस्तान के हालात को समझना होगा। मुज़ाकरात एक अच्छा और बेहतर ऑप्शन है जिसकी सारे तमाम फोरम्स इसकी तायीद कर चुके हैं, तो उससे भागने का कोई ऑप्शन होना नहीं चाहिए जब आपकी पॉलिटिकल सिचुएशन मेल्ट डाउन की तरफ जा रही हो। ये किसी एक पार्टी के लिए नहीं, ये पूरे मुल्क के लिए सोचने की बात है। अब इस सारी सूरत हाल में अगर आप हुकूमत की तरजीहात देखें एक लम्हे के लिए तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि हुकूमत के माइंड में क्या चल रहा है और हुकूमत क्या सोच रही है। सारे वुज़रा की अगर आप प्रेस कॉन्फ्रेंस मिला के उसका निचोड़ देख ले पूरे एक दिन का, तो वो या तो imran khan imran khan imran khan या नौ मई नौ मई नौ मई। इससे हट के अपने जो मुआशी अदाद शुमार हैं उनसे मुतल्लिक क्या रोड मैप है, आगे कैसे बढ़ना है, इसके ऊपर कोई बात नहीं है। सारा निचोड़ माइनस imran khan फार्मूले के ऊपर चल रहा है और हर कोई आके बस बहती गंगा में हाथ धो रहा है और imran khan के ऊपर जो भी उसने कमेंट करना है, जितना बुरा भला कहना है, कहते हुए चलता बनता है। मुआशी रोड मैप के ऊपर कोई भी इस वक्त बात नहीं कर रहा। आगे बढ़ते हैं, किंग्स पार्टी और imran khan का जो भी मंसूबा है ये सारा कुछ, imran khan की पार्टी से बहुत सारे लोग निकल के चले गए हालिया दिनों में, अभी भी जा रहे हैं, एक का दुक्का प्रेस कॉन्फ्रेंसेस आज भी हुई और ये आगे भी होती रहनी है। लेकिन imran khan ने अपनी पार्टी का दरवाज़ा एक तरह से खोला है वुकला के लिए, एक स्ट्रॉन्ग कह लीजिए स्टेक होल्डर्स के तौर पर समझे जाते हैं वुकला, और जिस पार्टी के साथ बड़ी तादाद में जुड़ जाएं उनकी वर्थ बढ़ती है, वज़न बढ़ता है उनके पलड़े में, और यही इस वक्त हो रहा है। imran khan ने अपनी पार्टी में बड़े पैमाने पर वुकला को उस वक्त इंगेज किया था जब वो हुकूमत से निकले और ये सारे सियासी मुकदमात कायम होने लगे, तो उन्होंने अपने दरवाज़े वुकला के लिए खोल दिए थे, जो जैसे भी है वो आगे ज्वाइन कर रहा था। अभी इन मुश्किल हालात में भी जब ज़मान पार्क के अंदर बाहर एक अजीब किस्म की कैफियत है, आम कारकुनान वहाँ पे नहीं जा पा रहे और एक आ, ऐसा लग रहा है जैसे बस हर तरफ पुलिस का पहरा है उनके ज़मान पार्क के अतराफ़ में। ऐसे में वुकला की बड़ी तादाद ज़मान पार्क जा रही है और ये रोज़ाना की बुनियाद पर हो रहा है, एक दिन, दूसरे दिन, आज तीसरे दिन भी वुकला ने ज्वाइनिंग्स की हैं और साहिवाल डिवीज़न के जो मुख्तलिफ बार्स के वुकला हैं वो पहुँचे हैं imran khan से मुलाकात के लिए। ना सिर्फ ज्वाइनिंग की बल्कि imran khan की बात को सुना गया वहाँ पर और imran khan ने वहाँ पर एड्रेस भी किया और उन्हें जो अपना नैरेटिव है उस बारे में बताया है। आज उन्होंने अपना खिताब भी किया, उसमें भी उन्होंने यही बात की है कि मुज़ाकरात से तो इनकार ठीक है, आप लोग कर लें मुज़ाकरात से इनकार, लेकिन आगे रोड मैप क्या है, पाकिस्तान मुआशी मेल्टडाउन की तरफ जा रहा है, इसको रोकने का क्या तरीका है। वो बार बार जो उन्होंने हुकूमत से निकलने के बाद ख़बरदार किया था कि मईशत नहीं संभलेगी, वो आज भी वार्न कर रहे हैं कि नहीं संभलेगी। लेकिन शायद तरजीहात मईशत नहीं है, आ, सियासत है और अपने सियासी मामलात को प्रोटेक्ट करना है, इसलिए मईशत के मामलात को उस तरह से नहीं देखा जा रहा। और इसका अल्टीमेट जो नुकसान है वो हम आम लोग, मिडिल क्लास तबका भुगत रहा है। यहाँ पर आम लोग जिनको डॉलर के रेट का भी पता नहीं होगा ना कि क्या डॉलर का रेट है, शायद वो ये सोचते होंगे कि हमारा तो डॉलर से काम ही कोई नहीं है, हमारा क्या लेना देना डॉलर से।
तो जब वो पेट्रोल डलवाने जाते होंगे या कोई भी ऐसी चीज़ लेने जाते होंगे जो डॉलर से बराह रास्त इफ़ेक्ट होती है, तो उनकी जेब से इजाफी पैसे जाते हैं। सैलरीड क्लास इजाफी पैसे दे रहा है, उसकी सैलरी कम होती जा रही है, ख़र्चा ज़्यादा होता जा रहा है और पता नहीं है उसको कि डॉलर बढ़ने से उन, उसके मुआशी मामला पर कितना फ़र्क पड़ चुका है। अब तो खैर काफ़ी शऊर आ गया, पता चलना शुरू हो गया, लेकिन इससे आम क्लास, मिडिल क्लास बहुत तेज़ी से इफ़ेक्ट हो रही है। इसका सलूशन अगर किंग्स पार्टी है या एक पार्टी को मैदान में उतारना है कि जनाब आप चार इलेक्टेबल्स इधर से पकड़ लें, चार इलेक्टेबल्स इधर से पकड़ लें और 20, 25, 50, 60, 70, 100 लोग भी अगर आप यहाँ पर दिखा देंगे ये 100 बंदा हमारे पास है, but the matter of fact क्या आपके पास इन 100 बंदों के पीछे लाखों वोट देने वाले खड़े हैं या नहीं? वोट देने वाले कहाँ पर खड़े हैं, वोटर कहाँ पर खड़ा है? This is the question और ये क्वेश्चन ही अपने आप में सवाल का जवाब है। imran khan ने किंग्स पार्टी के बारे में आज काफ़ी बात की है, मैं ज़्यादा नहीं करता। मुज़ाकरात पाकिस्तान के आगे बढ़ने का रास्ता है और ये बात फैक्ट है कि जितनी जल्दी हो जाए उतना हम नुकसान से बचेंगे। जितनी ताख़ीर करते जाएंगे, जितना दूर भागते जाएंगे, सिर्फ इसलिए कि मुज़ाकरात हो गए तो इलेक्शन हो जाएगा, इलेक्शन हो गए तो फिर पता नहीं क्या हो जाएगा, तो इस चक्कर में हम अपने मुल्क का नुकसान कर रहे हैं। आज तक के लिए इतना ही। आप लोग दुआ कीजिए कि पाकिस्तान के हालात बेहतर हों, पाकिस्तान के हक़ में अल्लाह बेहतरी फरमाए। अपना बहुत सा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।